कैसे हैं स्टूडेंट्स? I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो बच्चों आज स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग पढ़ेंगे आज moment of inertia of a uniform rectangular lamina. हम पढ़ा रहे हैं आपको BSc first year, subject physics, paper two, mandatory for major, minor and open elective, unit two, mechanics of rigid and deformable bodies. ठीक है, तो हम आज पढ़ेंगे moment of inertia of a uniform rectangular lamina. ठीक है, ये हमारा टॉपिक है। सो स्टूडेंट्स देखो, <clears throat> rectangular Lamina ये होता है, ठीक है, सीट, प्लेन सीट है, उसको रेक्टेंगुलर Lamina कहते हैं। अब यहाँ पर एक एक्सिस तो ये हो सकती है, एक एक्सिस ये हो सकती है और एक इन दोनों की परपेंडिकुलर एक्सिस हो सकती है। ठीक है, तो आप जो है इसे एक्स, इसे वाई और इसे जेड एक्सिस कह सकते हैं। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका एक्स एक्सिस के अबाउट भी हो सकता है, वाई एक्सिस के अबाउट भी हो सकता है और जेड एक्सिस के अबाउट भी हो सकता है। ठीक है, तो इन तीनों के अबाउट हो सकता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ठीक है, तो हमें निकालना है इसके अबाउट। ठीक है, moment of inertia about Z axis, जो कि एक्चुअली में अक्सर पूछा जाता है। ठीक है, तो ये जो है इसे मान लीजिए कि ये जो लेंथ है that is B और ये जो लेंथ है that is going to be L. ठीक है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो लेंथ होगी, मतलब कुल मिलाकर अगर इस पॉइंट को हम ओ मानते हैं तो ये होगा माइनस एल बाई टू से लेकर प्लस एल बाई टू। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर आप ना इसमें एक स्ट्रिप एज्यूम कर लीजिए। इस स्ट्रिप की जो लेंथ है ना वो मान लीजिए कि डी एक्स है। ठीक है, that is going to be D x. ठीक है, और इसकी जो ये वाली लेंथ है तो बी ही रहेगी। ठीक है, तो इसका जो एरिया बनेगा वो क्या हो जाएगा, बी डी एक्स। और इसकी, इसका एरिया तो आपको मिल गया डी ए। ठीक है, इसका हम अब आगे चलते हैं। ठीक है, तो देखो अगर हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का कंटिन्यूस बॉडी के लिए फॉर्मूला मैंने आप लोगों को बताया था कि ये होता है। ठीक है, इंटीग्रेशन ऐसे लेना है कि Lamina पूरा कवर हो जाएगा। ठीक है, तो अगर क्योंकि हम एक्स में हैं तो हम माइनस एल बाई टू से लेकर प्लस एल बाई टू तक जाएंगे। ठीक है, एक्स स्क्वायर की जगह एक्स स्क्वायर। अब डी एम का क्या करें, देखिए so mass of D x कितना होगा, ठीक है, इतनी स्ट्रिप का जो मास है वो कितना होगा, तो ये होगा ठीक है, density into area D A. तो डेंसिटी कितनी होगी, mass of the total mass upon area, तो B L is the area, और डी ए कितना है, बी डी एक्स, वो ये लिखा हुआ है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, बी कट जाएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो डी एम ये है हमारा बना, इसकी वैल्यू को हम इस इक्वेशन में पुट कर देते हैं। तो चलो यहाँ पर हम पुट कर देते हैं, ये हमारा हो जाएगा एम अपॉन एल, ठीक है, डी एक्स। तो यहाँ से आपका एम अपॉन एल जो है बाहर आ जाएगा, अंदर इंटीग्रेशन होगा माइनस एल से बाई टू से लेकर प्लस एल बाई टू तक एक्स स्क्वायर डी एक्स। अच्छा, यहाँ पर अब क्या है, जैसा हमने प्रीवियस वीडियो में किया था सब कुछ वैसा ही, अगर आप पूरा सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा M L square upon twelve आएगा, विच इज़ योर। अब आप देखो कि हम जो भी मेजरमेंट कर रहे हैं वो इस एक्सिस को लेकर कर रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक, है ना। तो basically this is going to the moment of inertia about X axis. इसी तरह से अगर आप moment of inertia about Y axis लोगे तो वो हो जाएगा M B square upon twelve, क्योंकि वाई डायरेक्शन में जो लेंथ है ना वो क्या है, बी है, ठीक है। तो उस केस में जब आप करोगे ना तो आपकी जो स्ट्रिप होगी वो आपको ये ऐसी स्ट्रिप एज्यूम करनी पड़ेगी, इस टाइप की स्ट्रिप जो है आपको एज्यूम करनी पड़ेगी, और आप लेंगे माइनस बी बाई टू से लेकर प्लस बी बाई टू तक, तो सॉल्व करेंगे आ जाएगा। हालांकि इसको एग्जाम में भी अलग से करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ लिख सकते हो सिमिलरली, सिमिलरली करके लिख सकते हो, ठीक है। अब स्टूडेंट्स ये हमारी परपेंडिकुलर एक्सिस है और ये आई वाई और आई एक्स क्या है, बेसिकली ये प्लेन ऑफ Lamina में ही है। So by theorem of perpendicular axis, by theorem of perpendicular axis, perpendicular axis की अगर थ्योरम्स देखेंगे, सो आई जेड इक्वल्स टू हो जाएगा I X plus I Y, ठीक है। तो आई एक्स क्या है, M L square upon twelve plus I Y क्या है, M B square upon twelve. तो ये हमारा एम अपॉन ट्वेल्व कॉमन आ जाएगा, ये हो जाएगा L square plus B square. तो स्टूडेंट्स ये हमारा जो है आ, आंसर है, ठीक है। और ये ही आपको क्या है आ, याद भी रखना है, और इसी का डेरिवेशन जब एग्जाम में आएगा तो करेंगे तो नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ठीक है, take care all of you, bye bye, thank you so much.